बॉलिवुट की खिलाडी कुमार यानि की अक्षे कुमार इन दिनों केप टाउन में हैं और वहीं पर सलिब्रेट कर रहे हैं अपनी पतनी ट्विंकल खना का बर्दे देखे ज़रा इस तस्वीर को जिसमें अक्षे कुमार सहब अपनी वाइफ ट्विंकल खना को केप टाउन अब जिस फोटो को भी आप देख रहे हैं, यह फोटो है केप टाउन की, देरसल आज यानि कि 29 दिसंबर 2017 को ट्विंकल खन्ना अपना 43 वा बर्दे सेलिब्रेट करी हैं, और इसी बर्दे के मौके पर अक्षय कुमार ट्विंकल खन्ना अपने पूरे परिवार के साथ छुट अक्षय कुमार सहब ने एक लॉंग ड्रेव प्लैन की और निकल पड़े अपनी पतनी को लेकर इस ड्राइव पर, अक्षय कुमार सहब ने अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट में इस फोटो को शेयर करते हुए लिखा, मेरा हर सफर एडवेंचर्स और मनोरंजन से भरा हो अक्षय कुमार सहब अपने इसी परिवार के साथ सेलिब्रीट कर रहे है चुटिया केप टाउन में, वही पर अक्षय कुमार सहब ने बीटे दिन एक और फोटो शेयर की, वो भी साउथ एफरिका से ही, पर अगर आपने अक्षय की फोटो पर गौर किया हो, तो अक्षय कंधे पर अपनी बीवी ट्विंकल खना का नाम लिखवाया है, जी हाँ, कंधे पर उन्होंने लिखा है टीना, पर फोटो इतनी ही नहीं है, इस तीसरी फोटो को देखिए, जहां पर ये लोग शायद बीच किनारे बैठे हैं, वही पर अक्षय के साथ है उनकी पतनी ट्व तो इस तरीके से ट्विंकल खना का बर्दे सेलिब्रेट किया जा रहा है 29 देसंबर 2017 यानि आज के दिन केप टाउन साथ एफरिका में, फिलाल अक्षय कुमार साहब ने हाल ही में अपने फिल्म गोल्ड की शूटिंग कम्प्लीट की है, वहीं पर 26 जनवरी 2018 को अक्षय कु अक्षय कुमार साहब के फिल्म आने वाली है बैड मैन जिसे प्रड्यूस कर रही है खोद ट्विंकल खना, वहराल ट्विंकल खना को फिल्मी बीट की टीम की तरब से उनके बर्दे की धिरो धिरो बधाईया, इस वीडियो में फिलाल इतना ही बॉलिवड ओ टेलिजिन की दुनिया से जुड़ी ऐसी ही अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल फिल्मी बीट को